अगर आप नौकरी ढूंढ रहे हैं तो आपके लिए एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरे दस नए वैकेंसी के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं। ये सभी सरकारी नौकरियाँ हैं, इसलिए आप इस इंफॉर्मेशन को गौर से देखिए और इस पर अमल कीजिए। हो सकता है कि आपको इनमें से कोई एक नौकरी मिल जाए। जी हाँ, सबसे पहला vacancy Uttar Pradesh power corporation limited में है, जहाँ Uttar Pradesh corporation power limited ने टेक्नीशियन पदों पर भर्ती हेतु आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार इन पदों के लिए एक अप्रैल 2019 से आवेदन कर पाएँगे। आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि 30 अप्रैल 2019 है। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को साइंस एवं मैथमेटिक्स विषय के साथ दसवीं पास होना अनिवार्य है। साथ ही उम्मीदवार के पास वायरमैन, इलेक्ट्रीशियन, लाइनमैन, इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्रों में एक में एनसीवीटी, एससीवीटी सर्टिफिकेट होना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए www.upcl.com पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अगली खबर Jawaharlal institute of post graduate medical education and research से आ रही है, जहां फैकल्टी और नॉन फैकल्टी के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इच्छुक उम्मीदवार 1 मई 2019 तक या उससे पहले निर्धारित प्रारूप के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। खाली पदों की बात करें तो प्रोफेसर पद के लिए 5 और असिस्टेंट प्रोफेसर पद के लिए 55 और एलडीसी के लिए 10 पद खाली हैं। शैक्षणिक योग्यता प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भारतीय चिकित्सा परिषद अधिनियम 1956 की तीसरी सूची के एक या दो अनुसूची का भाग दो में शामिल चिकित्सा योग्यता उम्मीदवार संबंधित विषय में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री पास होना चाहिए। एलडीसी के लिए अगर आप आवेदन करना चाह रहे हैं तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बारहवीं कक्षा या समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। उम्मीदवार जिम्पर की ऑफिशियल वेबसाइट www.jimper.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। All India Institute of Medical Sciences Mangalagiri Andhra Pradesh ने फैकल्टी और ग्रुप एबीसी के लिए 101 पदों पर आवेदन आमंत्रित किए हैं। पात्र उम्मीदवार 30 मई तक या उससे पहले आवेदन भेज सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता और अन्य विवरण संबंधी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट www.aiimsmangalagiri.edu.in पर जाकर क्लिक करें। अब अगली खबर रक्षा लेख नियंत्रण जबलपुर ने कैंटीन अटेंडेंट पदों की भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। पात्र उम्मीदवार रोजगार समाचार पत्र में विज्ञापन के प्रकाशन की तिथि से 21 दिनों 20 अप्रैल 2019 के भीतर निर्धारित प्रारूप में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता और अनुभव की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान, बोर्ड, संगठन से मैट्रिकुलेशन या समकक्ष योग्यता होनी चाहिए। अब अगली वैकेंसी की तरफ चलते हैं। National institute of technology Rourkela ने असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। पात्र उम्मीदवार 30 अप्रैल 2019 तक या उससे पहले निर्धारित प्रारूप के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। पदों की संख्या एक है और इंजीनियर डिपार्टमेंट संबंधित शाखा में बीटेक और बीई के साथ पीएचडी डिग्री भी होनी चाहिए। योग्य उम्मीदवार 30 अप्रैल 2019 तक या उससे पहले एनआईटी के ऑफिशियल वेबसाइट www.nit.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हिमाचल प्रदेश पुलिस ने हिमाचल प्रदेश के विभिन्न ज़िले में कांस्टेबल पुरुष और कांस्टेबल महिला एवं कांस्टेबल ड्राइवर के पदों पर भर्ती हेतु आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार 30 मार्च से 30 अप्रैल 2019 के बीच ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। पदों की कुल संख्या दस है। शैक्षणिक योग्यता उम्मीदवार बारहवीं पास होना चाहिए। योग्य उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट www.hpprisons.nic.in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगली वैकेंसी सैनिक स्कूल नगरोटा जम्मू ने टीजीटी अकाउंटेंट और अन्य पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार निर्धारित प्रारूप के तहत 20 अप्रैल 2019 तक या इससे पहले आवेदन कर सकते हैं। पदों की संख्या पाँच है। शैक्षणिक योग्यता टीजीटी इंग्लिश उम्मीदवार को बीए एवं बीएड के साथ इंग्लिश एवं सीटेट पास होना चाहिए। इच्छुक उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट www.sainikschool.nagrota.com पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। State rural livelihood mission SRLM Madhya Pradesh ने असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट मैनेजर एवं अकाउंटेंट पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट से 7 अप्रैल 2019 तक या इससे पहले आवेदन आमंत्रित कर सकते हैं। पदों की संख्या तिहत्तर है। शैक्षणिक योग्यता असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के लिए योग्य उम्मीदवार के पास एम कॉम एम के साथ टेली सॉफ्टवेयर में डिप्लोमा एवं पाँच वर्षों का अनुभव होना चाहिए। अकाउंटेंट के लिए बीकॉम एम कॉम एम के साथ टेली सॉफ्टवेयर में डिप्लोमा एवं पाँच वर्षों का अनुभव होना चाहिए। इच्छुक उम्मीदवार एसआरएलएम की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अगली vacancy garden reach ship builders and engineers limited Kolkata ने सुपरवाइजर एवं जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर पदों पर भर्ती हेतु आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट पर 23 अप्रैल 2019 या इससे पहले आवेदन कर सकते हैं। ये भर्ती कुल 44 पदों पर निकाली गई है। योग्य उम्मीदवार निर्धारित प्रारूप के तहत ऑफिशियल वेबसाइट www.crsc.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और आज की आखिरी वैकेंसी कर्मचारी राज्य बीमा आयोग देहरादून ने यूडीसी और स्टेनोग्राफर के 18 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार 15 अप्रैल 2019 तक या उससे पहले अपना आवेदन भेज सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता हायर सेकेंडरी पास किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं की कक्षा या उससे समकक्ष पास होना चाहिए। इच्छुक उम्मीदवार अधिक जानकारी के लिए आधिकारिक वेबसाइट www.esic.nic.in/recruitment पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं।
Audio Jungle.